नमस्कार, मैं हूं मनोज कुमार। कशिश की खास पेशकश खबर भी असर भी में आपका स्वागत है। आज वाकई जिस मुद्दे को लेकर आज हम आपके सामने प्रस्तुत हो रहे हैं, ये मुद्दा वाकई बहुत बड़ा है। देश आजाद हुआ और आजादी के बाद लोगों ने सपना देखा था कि हम अपने सरजमी पे हैं, सारी सुविधाएं हमें मिलेगी। लेकिन आजादी के सत्तर साल बीत गए और उसके बाद अचानक Jamshedpur में एक ब्लास्ट होता है। और ये ये ब्लास्ट होता है कि कल तक जो दुकानदार अस्सी रुपए यानी चालीस रुपए से पचास रुपए, सौ, दो सौ रुपए भाड़ा देते थे, अब उन्हें देना पड़ेगा हजारों रुपए, अठारह हजार, बीस हजार, पच्चीस हजार, तीस हजार रुपया। अब समझिए कि ये ब्लास्ट नहीं तो क्या है। ये ब्लास्ट क्यों हुआ और ये ब्लास्ट किसने किया, तमाम मुद्दे पर हम आपके से बात करेंगे और तमाम मुद्दे पर अपने यहाँ जो दुकानदार है, यहाँ के स्थानीय लोग हैं, इस उन लोगों से बात करेंगे और आपको यह भी बताएंगे कि आखिर इसका हल क्या है। जब सरकार बनी और सरकार बनने के बाद लोगों की उम्मीद जगी थी। जब टाटा स्टील था और टाटा स्टील के कमांड एरिया से जब बाहर हुआ था पंचानवे में कुछ इलाका, तो लोगों की एक और उम्मीद जगी थी, लेकिन ये सब गोल मटोल हो गया। हालांकि टाटा का कमांड एरिया था और टाटा के कमांड एरिया में जो शहरात की जमीन थी और शहरात का जो दुकान था, वो दुकान पहले आप देखिए, उसके बाद आपको समझने में देर नहीं लगेगा। एक बार इस बारीडीह बाजार का हाल देख लीजिए। बारीडीह बाजार का ये दुकान है, ये वो दुकान है जो शहरात के नाम पे नहीं, जो पहले टाटा स्टील के कमांड एरिया में था, लेकिन सरकार ने अब उसे अपने कमांड में कर लिया है। जब सरकार के कमांड में गई तो लोगों को ये लग रहा था कि वाकई अब टाटा स्टील जो एक प्राइवेट कंपनी है, वो चालीस रुपए, पचास, सौ रुपए जो भाड़ा लेती है, निश्चित तौर पे उससे भी ज्यादा राहत मिलेगी और इसका मालिकाना हक भी हमें मिल सकता है, हम इस दुकान के मालिक भी हो सकते हैं। यानी शहरात की जमीन पे सरकार का कब्जा हो गया। हालांकि ये जमीन पहले सरकार की ही थी, लेकिन सरकार ने टाटा स्टील को लीज में दिया था। जब टाटा स्टील को लीज में दिया तो निश्चित तौर पे ये उम्मीद लोगों को जगी थी कि वाकई टाटा के कमांड एरिया से जब बाहर निकलेगा तो निश्चित तौर पे ये सरकार के अधीन जाएगा, तो सरकारी व्यवस्थाएं मजबूत होगी और सरकारी व्यवस्थाएं के साथ हमें भाड़ा जो देना पड़ता है वो भाड़ा कम देना पड़ेगा। लेकिन यहां पूरा मामला ही पलट गया। पहले तो टाटा स्टील लेती थी चालीस रुपए, लेकिन अब अस्सी रुपए स्क्वायर फीट राज्य सरकार और जिला प्रशासन ने तय कर दिया है। अब आप समझिए, जिस दुकान का भाड़ा सौ रुपया हुआ करता था, आज उन दुकानदारों को अट्ठारह हजार रुपए महीना देना पड़ेगा। अब आप समझिए कि वो खाएंगे क्या, कमाएंगे क्या, परिवार और बाल बच्चों को रखेंगे कैसे, बच्चे को पढ़ाएंगे कैसे। एक तो दो साल कोरोना का काल और उसके बाद जब जिंदगी की रफ्तार थोड़ी पकड़ी तो सरकार के ये डंडा उन दुकानदारों पर चलना शुरू हो गया। एक बार बाजार का हाल देख लीजिए और उसके बाद हमारे साथ दुकानदार है उनसे भी बात करेंगे और साथ साथ आखिर इसका समस्या का समाधान क्या होगा, लोग चाहते क्या कहें, ये बड़ा मुद्दा है। सिर्फ एक Jamshedpur का एक बारीडीह का ही मुद्दा नहीं है, ये Jamshedpur के साक्षी बाजार का मुद्दा है, Jamshedpur के बिष्टुपुर बाजार का मुद्दा है और गोलमुड़ी बाजार का भी मुद्दा है। यानी टाटा स्टील के कमांड एरिया का जो इलाका था, जो शहरात की जमीन थी, उस पर दुकान बना और वो दुकान जब बना था तो टाटा कंपनी, टाटा साहब का ये सपना था कि यहाँ रहने वाले लोग और जो मजदूर यहाँ काम करेंगे आखिर वो सामान लेने कहाँ जाएंगे। इसलिए उन्होंने एक रेट तय किया था कि चालीस, पचास और सौ रुपए ही लोग दें, लेकिन कम से कम यहाँ के जो मजदूर हैं उनके परिवार के लोग को बाहर नहीं जाना पड़े और सारी सुविधाएं उनके शहर में मिल जाए। एक सौ चौदह साल बीत गया, लेकिन अचानक टाटा कंपनी के हाथ से सरकार ने छीन ली और जब सरकार ने छीनी तो हाल ऐसा कि अब दुकानदार अब दाने दाने को मोहताज हो जाएंगे। हालात ऐसा कि दुकानदार दुकानदारी करें या सरकार से लड़ाई करें। हालांकि लड़ाई का उद्देश्य ये नहीं है, लड़ाई का उद्देश्य है कि अपने अधिकार के, अपने पेट के लिए ये लोग आवाज बुलंद कर रहे हैं। एक दिन पहले बाजार भी बंद था, लेकिन उस सब के बावजूद भी अब तक न तो प्रशासन के तरफ से कोई आश्वासन और न ही सरकार ने कोई आश्वासन दिया। हमारे साथ दुकानदार हैं, पहले इन लोगों से जानने की कोशिश करेंगे, उसका हमें लगता है कि पूरा मामला साफ हो जाएगा। एक चीज भैया, पहले कितना देते थे आप लोग?
पहले अस्सी रुपये भाड़ा लगता था, अभी चौदह हज़ार एक सौ साठ रुपये करके भाड़ा आया है और पर मंथ। और दुकान के साइज़ के हिसाब से सबका भाड़ा बढ़ाया गया। किसी का पाँच हज़ार है, किसी का सात हज़ार आया है, किसी का चौदह हज़ार आया है, किसी का अठारह बीस हज़ार तक भी आया है।
जैसा दुकान है जितना लंबाई चौड़ाई।
हाँ, जिस दुकान की लंबाई चौड़ाई के अनुसार उससे भाड़ा बढ़ाया गया। पहले जिसका पचास रुपये भाड़ा आता था लगभग उसका आज पाँच हज़ार रुपये है, जिसका अस्सी रुपये था आजकल लगभग चौदह पंद्रह हज़ार रुपये है।
समस्या तो बहुत बड़ा अचानक समस्या है, समझिए कि बहुत बड़ा बोझ, बहुत बड़ा बोझ।
हाँ, हम लोग को कोई बिन, बिना सूचना दिए जेनेसी का अचानक रात बने दोपहर में साढ़े तीन बजे चार बजे जब बाजार बंद रहा था उस टाइम शटर के नीचे से बिल दिया गया।
बताइए, जब ये सर जो दुकान बना था तो उस समय तो टाटा साहब का सपना कुछ और था कि भाई मजदूर है, मजदूर के परिवार के लोग रहेंगे, लोग इस शहर बसेगी, सारी मूलभूत सुविधाएं रहेगी, इसलिए उस समय रेट उन लोगों ने कम कर दिया। लेकिन अचानक जब सरकार ले ली तो आप लोग को मन में तो आया होगा कि सरकार ली तो कुछ और सुविधा मिलेगा।
हाँ, हम लोग का तो मन में ऐसा था और हम लोग को तो जानकारी में भी नहीं था कि ऐसा होगा कि ये सरकारी ले सरकार लेगी और जेनेसी हम लोग को बिल देगी, ये सब तो हम लोग को पहले से कोई सूचना ही नहीं था। ये तो अचानक दो तीन दिन आगे चार दिन आगे बिल आया तब मालूम चल रहा है।
अब सवाल है कि ये अब तो बहुत ज्यादा भाड़ा बढ़ गया और इसको आप लोग दे पाएंगे
ना? हम लोग किसी शर्त पे नहीं देख पाएंगे। आप घूम के देख लीजिए, आधा से ज़्यादा बाजार में तो बिक्री नहीं है। किसी तरह अपना पेट चलाते हैं दुकानदार। बहुत ऐसे दुकानदार होंगे जिनका बोनी नहीं होता होगा। नब्बे परसेंट दुकानदार ऐसे होंगे कि जो कि अपना रोजी रोटी किसी तरह चलाते हैं। कुछ तो लॉकडाउन के चक्कर में दो साल तक बर्बाद हो गया, कुछ ऑनलाइन बिजनेस हो गया, कुछ मतलब बस्ती मोहल्ले में दुकान होने के कारण बाजार में तो कस्टमर नहीं है। यहाँ जितनी गाड़ियाँ दिखती है उतने कस्टमर नहीं दिखते हैं।
सही बात है, जितने दुकानदार हैं दुकानदार का ही गाड़ी है। देखिए जाहिर सी बात है कि अचानक अगर एक बड़ा बोझ अगर पड़ जाता है, अगर किसी के पास एक मैसेज आए और ये कहे कि आपको पहले पचास रुपया देना पड़ता था लेकिन अब आपको पंद्रह हजार रुपया देना पड़ेगा, आप क्या समझेंगे? आदमी सबसे पहले तो बौखला जाएगा। लेकिन इन दुकानदारों ने संयम बरता और सीधे तौर पे एक अपने अधिकार की मांग को लेकर एक दिन पहले उपायुक्त से इन लोगों ने मुलाकात भी की, अपनी बात प्रशासन और सरकार तक भी पहुंचाने के का इन लोगों ने प्रयास किया है। लेकिन सवाल बहुत बड़ा है कि अचानक दो साल तक कोरोना काल रहा, दो साल तक लोगों की जिंदगी और मौत की बात थी, लोग अपने घर में, सब लोग अपने अपने घरों में कैद हो गए थे। लेकिन जैसे ही जिंदगी की रफ्तार पटरी पर आई, उसके बाद सरकार का एक बड़ा तुलगी फरमान, वो भी Jamshedpur के लिए, अब वो लागू कर दिया गया, जिसको लेकर दुकानदारों में रोष तो है लेकिन नाराज भी है। बताइए क्या करेंगे आप,
क्या करेंगे?
क्या करेंगे? भाड़ा तो बढ़ गया,
तो भाड़ा बढ़ गया तो हम लोग क्या कर सकते हैं? अब कोई उपाय नहीं हम लोग के पास। तो भाड़ा तो देंगे नहीं हम लोग, क्योंकि हमारे दुकान, ये हमारी दुकान है, हमारी दुकान की रेंट सौ रुपये आती थी, अभी उसने हमारे तीन हज़ार आठ सौ भेजी है, उससे हम लोग तो भाड़ा दे नहीं पाएंगे, ऐसे ही हमारी कहना है।
ये कितना आमदनी हो जाता है?
ये डिपेंड करता है सर जी कैसी दुकान है। कोई दस हज़ार कमाता है, कोई पंद्रह हज़ार कमाता है, कोई बीस हज़ार कमाता है। मुझे नहीं लगता है कि बारेडीह बाजार में कोई एक कोई भी एक आदमी जो पर डे हज़ार रुपये कमाता होगा, मतलब पच्चीस से तीस हज़ार रुपये महीने का नहीं कमा पाता है बारेडीह बाजार में। बारेडीह बाजार की स्थिति आप खुद ही देख लीजिए, या उनको लगता है कि ये ज़्यादा कमाते हैं तो आ जाएं किसी भी दुकान में एक दिन बैठ जाएं, उनको एक अंदाजा दो चार दिन बैठ जाएं, उनको समझ में आ जाएगा कितनी कमाई होती है। अगर जो जो पच्चीस हज़ार तीस हज़ार रुपये बच्चा आदमी कमा रहा है, अगर वो पंद्रह हज़ार रुपये से भाड़ा दे देगा तो घर क्या ले जाएगा, अपने बच्चों को क्या खिलाएगा, क्या पढ़ाएगा, क्या लिखाएगा, हाँ, अपना परिवार को कैसे पालेगा। आप एक शहर में रह रहे हैं, एक छोटा सा दो रूम का फ्लैट आप किराए पे लेने जाएं, सात से आठ हज़ार रुपये किराया होता है। एक किसी नॉर्मल स्कूल में भी पढ़ाइए आप बच्चे को तो दो हज़ार रुपये एक फीस है, कम से कम दो हज़ार रुपये। अब उसके ऊपर ट्यूशन है, बच्चे का कॉपी किताब है, उसका स्कूल का सारा सामान है, कपड़े हैं, तो आप तीन से चार हज़ार रुपये मान के चलिए। अब कोई दुकानदार पच्चीस हज़ार बीस हज़ार पच्चीस हज़ार रुपये कमा रहा है तो वो इतना ज़्यादा भाड़ा कैसे दे सकता है?
जो ये संभव नहीं है। आप एक उचित भाड़ा अगर आपको लेना ही है तो आप एक प्रॉपर वे में आइए। पहली बात तो ये है कि टाटा स्टील ने हमको बताया भी नहीं कि हम आपसे दुकान ले रहे हैं। हमें तो टाटा स्टील ने अलॉट किया है, उन्होंने बताया भी नहीं कि हम आपसे दुकान ले रहे हैं, इसको हम जे एन एस सी को देंगे। हमसे कोई मशवरा नहीं किया गया। दुकानदार से मशवरा तो करना था भाई आपका, अल्टीमेटली तो दुकानदार ही भुक्तभोगी है, दुकानदार से ही मशवरा करना था आपको। तो <clears throat> हमसे कोई मशवरा नहीं किया गया। आप लोग आपस में क्या आप लोग बात किए और उठा के जे एन एस सी को दे दिए या सरकार को दे दिए। अब सरकार अचानक से इतना ज़्यादा भाड़ा, ये तो संभव नहीं है, किसी भी हाल में संभव नहीं है। हम लोग का यही उपाय है कि हम लोग सड़क पे आएंगे, जिस नॉर्मल रूल से आपका संघर्ष करेंगे, शांतिपूर्वक सत्याग्रह करेंगे।
कहा कि वाकई आप समझने की जरूरत है कि जिन दुकानदारों पर अचानक इतना बड़ा बोझ पड़ गया है वो अपने परिवार को कैसे चलाएंगे, बच्चे को स्कूल कैसे भेजेंगे, अगर घर में कोई बीमार पड़ जाए, भगवान न करे, तो कैसे उनका इलाज होगा। ये तमाम व्यवस्थाएं हैं। और जो इलाका है ये शहर का बीचों बीच का इलाका नहीं है, शहर से सटा हुआ बारीडीह इलाका है। जो टाटा के कमांड एरिया का अंतिम जो जगह है वो ये इलाका है। और उसके बाद अचानक इन दुकानदारों पर बोझ पड़ता है और उसके बाद दुकानदार तिलमिला जाते हैं। साक्षी बाजार का भी यही हाल है, बिष्टुपुर बाजार का भी यही हाल है। तमाम जो टाटा स्टील के कमांड एरिया का जो बाजार था उस इलाके के सारे दुकानदार परेशान हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा अगर कोई परेशान है तो वह है बारीडीह बाजार के लोग, क्योंकि ये इलाका जो है वो शहर से सटा हुआ इलाका है। यूं नहीं कहें कि ये शहर का बीचों बीच इलाका नहीं है, इसके बाद गांव शुरू हो जाता है। आप समझिए, गांव के लोग जो होते हैं या बस्ती के जो लोग होते हैं वो कमाते कितने हैं, सौ दो सौ रुपया अगर उनको दो दिन भर में मिल गया तो उनके लिए वही बहुत है। और ऐसे में अगर ये तुलगी फरमान प्रशासन और सरकार का होगा तो निश्चित तौर पे आंदोलन की रूपरेखा भी तैयार हो रही है। शांतिपूर्ण ढंग से लोग अपनी आवाज़ सरकार तक तो पहुंचाएंगे ही, लेकिन ज़रूरत है सरकार को इस पर संज्ञान लेने की। बारीडीह बाजार का ये हाल और बारीडीह बारीडीह बाजार का ये दुकान हम आपको दिखा रहे हैं। वैसे Jamshedpur के तमाम इलाका की बात करें तो बिष्टुपुर हो या साकची हो या आ, आप गोलमुरी की बात करें या बारीडीह की बात करें तो तमाम जो दुकान है वो आपको कमोबेश जो बारीडीह बाजार का है सबका हाल यही है। ग्राहक नहीं है, जो दुकानदार हैं वो अपने दुकान में इंतजार कर रहे हैं लोगों का कि भाई कुछ बिक जाएगा तो आज चूल्हा जलेगी। लेकिन ऐसी हालत जब हो जाए और इसी हालत में अगर सरकार का एक बड़ा फरमान, प्रशासन का एक बड़ा फरमान अगर हो जाए कि आपका जो भाड़ा था वो सात सौ गुना बढ़ा दिया गया है, आप बताइए चालीस रुपए के अगर सत्रह हजार देना पड़ेगा तो कितना होगा? ये तो मैथ समझने की जरूरत है। अब आप समझिए कि गणित भी कहता है कि वाकई अगर परसेंटेज की बात करें तो कितना परसेंटेज बढ़ता है। सरकार का जो रूल है कि आप कहीं भी किसी भी वस्तु की कीमत अगर आप बढ़ाते हैं तो आप दस परसेंट बढ़ा सकते हैं। दस परसेंट बढ़ाइए, लोग आपका विरोध नहीं करेगा। दस परसेंट से ज्यादा बढ़ेगा तो लोग आपका विरोध करेंगे, क्योंकि विरोध करने का मेन कारण है कि उनके पॉकेट से पैसा चला जाएगा। जब पॉकेट से पैसा जाएगा तो जाहिर सी बात है कि दिन रात अथक प्रयास करते हैं, मेहनत करते हैं, और उसके बाद जो हालात होता है वो समझिए। ये बताइए, इतना परसेंटेज बढ़ गया, अब समस्या तो बहुत बड़ी आ गई,
बहुत बड़ी समस्या है और ये सात सौ से आठ सौ परसेंटेज बढ़ा दिया गया है अचानक, और ये सरासर अन्याय है। और जैसे कि सुनने में आ रहा है कि विगत हमारे जो पूर्वज हैं वो बता रहे हैं कि उन्नीस सौ सड़सठ में भी इस तरह का माहौल पैदा हुआ था, जो कि टाटा कंपनी से जे एन ए सी डिपार्टमेंट ने या सरकार ने मार्केट को वापस लिया था, लेकिन उन्होंने कुछ साल नहीं कुछ महीने ही चलाए और उसके बाद में उन्होंने फिर टाटा कंपनी को सुपुर्द कर दिया गया। जैसा कि अभी देखने में आ रहा है कि ऐसा सुनने में भी आ रहा है कि और हम लोगों ने देखा भी है कि साकची बाजार में अतिक्रमण अवश्य दुकानदारों के माध्यम से हुआ है, तो मार्केट डिपार्टमेंट अपने आप को कमज़ोर समझती है, तो जे एन ए सी के माध्यम से या सरकार का सहारा लेकर के उन्होंने इस कदम को आगे बढ़ाया। तो सच्चाई है कि अगर दुकानदार अतिक्रमण किए हैं तो वो अतिक्रमण के नाम पे जे एन ए सी डिपार्टमेंट ने, जे एन ए सी के अफसरों ने उनसे फाइन वसूला। तो फाइन ऐसा वैसा नहीं कि सौ, दो सौ, चार सौ, पाँच सौ नहीं, किसी से पंद्रह हज़ार, किसी से सात हज़ार, किसी से छः हज़ार। तो ये ऐसा लगता है कि जे एन ए सी के माध्यम में जिस प्रकार से शेर के मुंह में खून, ठीक उसी प्रकार से जे एन ए सी के पदाधिकारियों के मुंह में खून सा एक महसूस हुआ। तो उन लोगों ने सोचा कि क्यों ना मार्केट से जब कमाई का जरिया बनता है।
कमाई का जरिया बना।
और दूसरा चीज़ सबसे बड़ी बात है कि आज पॉलीथीन के नाम पे भी दुकान दुकानों में सर्वे किया जाता है, तो दुकानों में जो सर्वे किया जाता है आके चेक करते हैं, उन लोग फाइन करते हैं पंद्रह हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार। तो क्या वो सरकारी खाते में वो पैसा जाता है, वो भी एक बहुत बड़ा विषय है।
निश्चित रूप से इस मुद्दे पर भी बात करेंगे, लेकिन सवाल बहुत बड़ा है कि भाई अब तो भाड़ा बढ़ गया, ये अगर आप भाड़ा नहीं देंगे तो सरकार प्रशासन जो है वो अपना व्यवस्था करेगी कि भाई हम तो कुछ करेंगे जो प्रशासन अगर कहेगी। तो ऐसी स्थिति में आप लोग का क्या रणनीति हो?
ऐसी स्थिति में रणनीति ऐसा है कि ऐसा नहीं होगा कि आज टाटा कंपनी ने मार्केट अगर मान लीजिए कि सरकार को सौंपा है और किस तौर तरीके पे सौंपा है, क्या कागज कागज पत्तर के माध्यम से सौंपा है कि यह वर्बली यानी उन्होंने दिया है मार्केट को, तो ये अभी देखने का विषय है, ये समझने का विषय है, इसको हम लोग भी देखेंगे। और रहा सवाल है कि जहाँ तक है कि नगर विकास मंत्री के माध्यम से ये हमारे जो अभी विधायक है श्रीमान सरयू राय जी, उनको शायद आश्वासन मिला है कि अभी कोई दुकानदार भाड़ा नहीं देंगे और इस विषय में बातचीत होगी और उसके बाद में जो निष्कर्ष निकलेगा उसके बाद ही दुकानदारों को भाड़ा देना है। ये बातें सामने आई है, लेकिन ये बातें अभी पुख्ता लिखित रूप से हम दुकानदारों को सूचना नहीं दी गई है। अब रहा सवाल है कि ये जो चल रहा है, ये हर दुकानदार, ये सिर्फ बारीडीह मार्केट का ही समस्या नहीं है, ये तमाम आठ बाज़ारों को लेकर के सहराती बाज़ार जो कहा जा रहा है, ठीक है, सराती बाज़ार जो कहा जा रहा है और इसमें जैसे कि बाज़ार बसाया गया है, तो कहते हैं कि सराती ज़मीन ज़रूर है। और पहले क्या था कि दुकानदार पहले अपना बांस डंडा और तिरपाल लगा करके दुकानदारी किया करते थे। जब उनको समस्या आई तो कंपनी ने फिर कुछ दुकानों को बिल्डअप कराया, तो ऐसे करते करते ये दुकान बिल्डअप होते चला गया और लोगों को अलॉटमेंट किया। और अलॉटमेंट होने के बाद में जिनके नाम से आज अलॉटमेंट है वे आज सुचारू रूप से भाड़ा देते हुए आ रहे हैं, जो पक्कीकरण दुकान है, और बाकी जो अतिक्रमित है उसके बारे में हम लोग को उसकी जानकारी नहीं है। लेकिन जो पक्कीकरण जो दुकान जो हो चुका है और ये जो कई सालों से, ये करीबन नहीं भी तो साठ सालों से अपना रेंट टाटा कंपनी को देते हुए आ रहे हैं और कहीं भी किसी का अगर बकाया है तो वो बकाया भी देने को तैयार है, इसके लिए भी तैयारी हुई थी। तो इन सब बातों को देख करके ऐसा लग रहा है कि दुकानदार के ऊपर में जो ये अचानक बोझ आया है, इसका निष्कर्ष ये निकलना चाहिए कि दुकानदार के साथ में बैठ करके एक ऐसा परसेंटेज तय किया जाए ताकि वो दुकानदार भी उसको दे सके।
सही आपने कहा कि वाकई जरूरत है कि सामंजस्य जरूरत है। अगर आप भाड़ा बढ़ाएं तो ये संपत्ति तो टाटा स्टील की थी, टाटा स्टील ने बनाया था और टाटा स्टील ने लोगों को अलॉट किया था। लेकिन अचानक जब सरकार और प्रशासन के पास जाती है और उसके बाद भाड़ा बढ़ जाता है और इतना भाड़ा बढ़ता है कि लोग दे नहीं सकते हैं, इतना भाड़ा बढ़ जाता है। अब सवाल ये उठता है कि आखिर इसका इस समस्या का समाधान सरकार ही कर सकती है। लेकिन एक इतना तो जरूर है कि आंदोलन होगा तो सरकार को जागना होगा और जरूरत है अब इन दुकानदारों को एकजुटता दिखाने की। जब ये दुकानदार एकजुट रहेंगे तो निश्चित तौर पे सरकार भी झुकेगी और प्रशासन को भी अपना फैसला बदलना होगा। देखिए बताइए, भाड़ा तो नहीं देंगे।
भाड़ा सर जो है ना ये असमर्थ है। हम हम लोग बाजार का जो बारीडीह मार्केट है उसका जो है ना ऐसा अभी मंदी बाजार में जो हो रहा है कि अपना परिवार चलना मुश्किल है, कि दोनों टाइम का भोजन नहीं पा हो पा रहा है, बच्चे की पढ़ाई नहीं हो रही है। और इस दरमियान में एक बैग जो है ना ये दो साल से तो हम लोग कोरोना के मार से एकदम माने नहीं दस साल पीछे चले गए। और ये जब थोड़ा सा जो है ना सहूल हुआ है, अभी कोरोना ख़त्म हुआ तो अचानक ये भी लाद दिया गया हम लोगों पर। अब माने कितना हूँ सोचने के बाद भी असमर्थ हैं देने में, हम नहीं दे सकते हैं, हम लोग भाड़ा चलेगा ही नहीं।
सही, आप समझिए कि जो दुकानदार दुकान का भाड़ा देने में आनाकानी नहीं करता था, समय हुआ और वो भाड़ा टाटा स्टील तक पहुंच जाती थी, लेकिन वही दुकानदार साफ तौर पे कह रहे हैं कि हम अब दो वक्त की रोटी का जुगाड़ करें कि हम भाड़ा दें।
अब आप समझिए कि अचानक अगर भाड़ा बढ़ता है तो जाहिर सी बात है कि लोग गुस्सा जरूर होगा लोगों में, लेकिन लोग गुस्सा नहीं कर रहे हैं, लोग अपने अधिकार की बात कर रहे हैं कि आपने भाड़ा किस तरीके से बढ़ा दिया, आपने सूचना क्यों नहीं दिया, आप दुकानदारों को विश्वास में क्यों नहीं लिया। दुकानदार अगर कहता कि कुछ परसेंटेज बढ़ाइए तो कुछ बात बन सकती थी, लेकिन ये अचानक ये फरमान जारी करना और उसके बाद रात के अंधेरे में बिल भेजना, ये साफ जाहिर होता है कि आपको भी कहीं ना कहीं डर था कि दिन में अगर जाएंगे तो दुकानदारों के गुस्से का शिकार होना होगा, तो रात के अंधेरे में आपने बिल भेज दिया। अब आप भैया इधर आइए थोड़ा, रात के अंधेरे में बिल भेजना, लगता नहीं है कि प्रशासन को लग रहा है कि भाई चलिए हम जो कर रहे हैं गलत कर रहे हैं तो इसलिए रात के अंधेरे में गया?
प्रशासन तो पूरी तौर पे, जी एन एस सी तो पूरी तौर पे माने एक तरह से हम लोग के साथ बहुत ज़्यादा ही गलत कर रहा है। गवर्नमेंट पता नहीं हमें क्या समझ रहा है कि सात हज़ार, आठ हज़ार, सोलह हज़ार, पच्चीस हज़ार जो भाड़ा दे रहा है, एक गरीब आदमी कहाँ से उस भाड़े को, एक टी वी रिपेयरिंग करने वाले दुकान में हो सकता है दो सौ तीन सौ रुपये रोज़ कमाते होंगे, सात हज़ार दस हज़ार कमाते होंगे, वो पंद्रह हज़ार रुपये भाड़ा कहाँ से देंगे? एक भाड़ेदार और एक दुकानदार को कम से कम मिल के बात करना चाहिए कि हम आपको क्या भाड़ा, हम इतना भाड़ा बढ़ाएंगे, आप उसके लिए तैयार है कि नहीं है। हज़ार पाँच सौ ठीक है, पचास साठ रुपया बहुत कम था, तो हज़ार रुपया, सात सौ, आठ सौ एक नॉमिनल कर देते, जो हम लोग भी दे सकते हैं और हम लोग को भी लगता है कि हाँ भाड़ा सही है, बढ़ गया इतना। लेकिन वो तो सर्वे कर लिए, एस डी ओ साहब बैठ बोल दिए कि दस आदमी घूमे बाजार में, कोई का बीस हज़ार भाड़ा है, कोई का तीस हज़ार भाड़ा है, हाँ हो सकता है दे दीजिए। तो ये तो सबके लिए पॉसिबल नहीं है ना। एक आलू वाला में और एक शोरूम में फ़र्क है, दोनों में फ़र्क होता है।
सही आपने कहा कि वाकई प्रशासन को जरूरत है कि एक बार आप बैठक कीजिए और इन दुकानदारों के साथ, और उसके बाद इनके दर्द को आप समझिए कि आखिर ये एक महीने में बेचते कितने का है। एक महीने में अगर दस हजार रुपया ही अगर कमाते हैं तो उसमें परिवार है, माता पिता है, बच्चे हैं और साथ साथ बीमारी भी है, और इस सब के बाद आपके दुकान का भाड़ा है। अब आप समझिए कि पहले जो भाड़ा बांधा बांधा गया था वो जिन लोगों ने बांधा था वो यही समझकर बांधा था कि वाकई आप इस दुकान से दो पैसा कमाइए और परिवार को चलाइए। लेकिन अब तो यहाँ है कि आप व्यापार कर रहे हैं तो हम आप पर डंडा चलाएंगे और आपको देना होगा पैसा, लेकिन नहीं चलेगा ऐसा। दुकानदारों ने साफ तौर पे मन बना लिया है कि आप तो बैठकर एक बार अपने कार्यक्रम के अंतिम पड़ाव पे हैं। जिस सैरात की बात हम कर रहे थे और जिस सैरात की दुकान को लेकर बवाल मचा है, और बवाल सिर्फ भाड़ा को लेकर मचा है। आज तक कभी आपने नहीं सुना होगा कि दुकानदार सड़क पे आ गए हैं। अगर वो सड़क पे आते भी हैं तो अपने पेट के खातिर, सड़क पे आते भी हैं तो अपने अधिकार के खातिर। लेकिन इस बार भी जो आए हैं ये सड़क पे, वे इनका सिर्फ एक ही डिमांड है कि आपने रात के अंधेरे में भाड़ा कैसे बढ़ा दिया। जब भाड़ा बढ़ाने से पहले सबसे पहले आप दुकानदारों को विश्वास में लेना चाहिए था। दुकानदारों को विश्वास में लेते, यहाँ के जनप्रतिनिधि को विश्वास में लेते, और तब जाकर अगर भाड़ा बढ़ता।
तो ये बात समझ में आती कि वाकई भाड़ा बढ़ाने का औचित्य क्या है। लेकिन भाड़ा भी बढ़ा और भाड़ा बढ़ने के साथ साथ ये फरमान भी जारी कर दिया गया। अब तो जमशेदपुर नोटिफाइड एरिया की गाड़ी निकलती है तो दुकानदारों को डर लगता है कि कहीं और फरमान तो नहीं आ गया, क्योंकि जब ये निकलते हैं तो कुछ ना कुछ फरमान लेकर ही निकलते हैं। या तो इन्हें उगाही करना होगा या तो इन्हें कुछ नोटिस थमाना होगा। कभी भी ये बाजार के हाल को देखने और बाजार सही कैसे है, बाजार के जो दुकानदार है उनकी समस्या क्या है, इसको लेकर जमशेदपुर नोटिफाइड एरिया ने एक बार भी दुकानदारों के बीच या दुकानदारों से कभी बात नहीं की होगी। अगर बात की रहती तो उनके बीच और दुकानदारों के बीच एक सामंजस्य रहता। एक चीज बताइए भैया, कभी जमशेदपुर नोटिफाइड एरिया कोई आया कि भैया आपको क्या तकलीफ है?
नहीं नहीं, कभी कोई नहीं आया। जब भी आता है तो कुछ ना कुछ झंझट लेके ही आता है। इसके पहले हम लोग के पास वो अस्सी रुपया लगता था नोटिफाइड का, इसका क्या बोलते हैं उसको, ट्रेड लाइसेंस का, उसको बढ़ा के पाँच सौ रुपया किया गया। चार पाँच साल छः साल नहीं आया, फाइन के साथ एक एक दुकानदार से तीन तीन चार चार हज़ार रुपया वसूला गया और उसके बाद उसको पाँच सौ रुपया किया गया। कभी और फिर अभी भी ये प्रॉब्लम हुआ तो कोई दुकानदार के पास कोई भी बने नोटिफाइड के या कोई अधिकारी नहीं आए।
मतलब जब आता है तो वो गाड़ी करने आता है। आपको लगता नहीं कि नोटिफाइड करके गाड़ी आएगी तो साला कुछ लफड़े आएगा?
हाँ सर, हम लोग यही सोचते हैं कुछ ना कुछ लफड़ा आ गया तो हम लोग बाहर झांक झांक के देखते हैं कि क्या लफड़ा आ रहा है, क्या ये हो रहा है। ये हरदम यही होता है हम लोग के साथ।
बताइए, नोटिफाइड एरिया इसलिए बनाया गया कि जो यहाँ के नागरिक हैं, यहाँ के जो दुकानदार हैं, उनकी समस्या को सुना जाए। अगर उन्हें किसी प्रकार की समस्या है तो अपनी समस्या से उन्हें अवगत कराएंगे। लेकिन यहाँ बन गया सिटी इंचार्ज। अब सिटी इंचार्ज का मतलब है कि वो पूरे सिटी का मालिक है। वो वो जब चाहे किसी पर फाइन कर दें, जब चाहे वो फरमान जारी कर दें। लेकिन इस बार का जो फरमान है, इस फरमान के खिलाफ पूरे दुकानदार हैं और जाहिर सी बात है उनको होना ही पड़ेगा। एक चीज है, चलिए आप ही से बात करते हैं।
हाँ बोलिए सर।
एक चीज बताइए, भाड़ा बहुत बढ़ गया, भाड़ा तो देना नहीं है जब तक कोई समस्या का समाधान नहीं हो जाता है तब तक।
जी सर। जी जी हाँ जी।
अगर दुकान आता है जमशेदपुर नोटिफाइड वाले तो क्या करेंगे आप?
हम लोग आंदोलन करेंगे, अब दुकान बंद करके वहाँ सामने आ जाएंगे उनके कि भाई या तो भाड़ा बढ़ा हुआ वापस करिए, नहीं तो हम लोग ऐसा मजबूर हो जाएंगे कि आप अपने आप को आत्मदाह करेंगे परिवार सहित। लास्ट उपाय यही है हम लोग का, यही कहना मेरा।
आपने कहा न्यायालय भी एक रास्ता है, आगे क्या भविष्य में अगर नहीं कुछ हुआ तो?
हाँ, अब भविष्य में कुछ नहीं हुआ तो हम लोग माननीय न्यायालय के पास भी जाएंगे, माननीय न्यायालय से भी जाके गुहार करेंगे कि भाई हम लोग का समस्या को सुना जाए। ना होगा तो फिर हम लोग सब परिवार आंदोलन करेंगे। क्या करेंगे, बाल बच्चे को भी साथ में ले लेंगे, जेएनएससी में जाके बैठ जाएंगे दुकान वगैरह बंद करके। लेकिन ये तो संभव ही नहीं है कि हर दुकानदार पाँच से पंद्रह हज़ार और चौदह हज़ार और तेरह हज़ार भाड़ा दे सके।
सही आपने कहा कि वाकई ये समझने की जरूरत है। भैया बताइए, फरमान जारी हो गया, फरमान से सारे दुकानदार तो दहशत में।
दहशत में ही है। अभी इतना ज़्यादा भाड़ा बढ़ा दिया गया है, जहाँ सौ रुपया था वहाँ चौदह हज़ार रुपया भाड़ा कर दिया गया है। तो ये हम लोग देंगे कहाँ से? दुकानदारी तो ऐसे भी कोरोना समय में पूरा बर्बाद होकर रखा है। इसके बाद फिर अब किसी तरीके से दो चार पैसे चालू हुए तो इतना ज़्यादा बढ़ा दिया गया, फिर ट्रेड लाइसेंस के लिए बढ़ाया गया। कोई सुविधा तो हम लोगों को कोई बढ़ाया नहीं जा रहा है। सड़क वैसे की वैसी ही रहती है, किसी तरह का सुविधा नहीं है, सिर्फ हम लोगों से वसूलने के लिए लोग आते हैं।
सही आपने कहा कि वाकई आप समझिए कि मूलभूत सुविधा के नाम पर जीरो है, लेकिन दुकानदारों को कैसे दोहन किया जाए, दुकानदारों को कैसे परेशान किया जाए, आप इससे समझ लीजिए कि चालीस रुपए महीना देने वाले को अब देना होगा चौदह हजार रुपए महीना। अब आप समझिए वो कहां से देगा ये दुकानदार? एक महीने में कमाता है वह आठ से दस हजार रुपए, तो क्या भाड़ा देगा, बिजली बिल देगा, परिवार को चलाएगा, माता पिता का इलाज कराएगा, या सीधे तौर पे वो सरकार को ये पैसा देगा? अब आप समझने की जरूरत है कि अब सरकार भी समझे, प्रशासन को भी समझना होगा, क्योंकि आपके तुलगी फरमान का जवाब दुकानदार शांतिपूर्ण ढंग से देंगे, नहीं तो न्यायालय का दरवाजा खटखटाएंगे और आपको मजबूर होना होगा। यहीं पे संपन्न होता है मेरा ये कार्यक्रम। अगले कार्यक्रम में पुनः होगी आपसे मुलाकात नई मुद्दों के साथ। अपने सहयोगी ऋषभ के साथ मैं मनोज कुमार, kashish news, Jamshedpur.